नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, एक नया वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ हम लेकर फिर आए हैं। दोस्तों, आज की वीडियो महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इस वीडियो में बिल्कुल एक अलग जानकारी है, एक नई जानकारी है कि शनिवार के दिन भगवान हनुमान की पूजा क्यों की जाती है। दोस्तों, कहा जाता है कि शनिवार के दिन कोई हनुमान जी की पूजा करता है तो भगवान शनिदेव बहुत ही प्रसन्न होते हैं और शनिवार के दिन हनुमान की पूजा करने वाले व्यक्ति के जीवन में कभी भी शनिदेव बाधाएं उत्पन्न नहीं करते हैं। दोस्तों, इस बात का उल्लेख हमारे ज्योतिष शास्त्र में भी बताया गया है कि हनुमान की पूजा करने वालों पर भगवान शनिदेव बहुत प्रसन्न रहते हैं और कभी भी उनके जीवन में कोई भी बाधा उत्पन्न नहीं करते हैं। और अक्सर हम लोगों से सुनते हैं कि शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। इस बात के पीछे बहुत ही अनोखी कहानी है और शास्त्रों में भी इसका उल्लेख किया गया है। दोस्तों, त्रेता युग में जब भगवान राम और रावण के बीच लंका में युद्ध था, तब भगवान शनिदेव एक स्तंभ के अंदर रावण ने कैद किए हुए थे। हनुमान जी माता सीता से मिलने के लिए लंका गए थे, तब उनकी पूंछ में आग लगा दी थी और हनुमान जी ने अपनी पूंछ में लगी आग से पूरी लंका को जलाने का प्रयास किया था। जब लंका जल रही थी तो हनुमान जी ने देखा कि एक स्तंभ के अंदर शनिदेव हैं। तब हनुमान जी ने शनिदेव को बाहर निकाला। और दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव को न्यायप्रिय देवता माना गया है। तब शनिदेव ने हनुमान जी से वादा किया था, हनुमान जी को वचन दिया था कि उनका कोई भी भक्त शनिवार के दिन अगर आपकी पूजा करेगा तो उस भक्त के जीवन में मैं कभी भी बाधा उत्पन्न नहीं कर। इसलिए दोस्तों, शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा को विशेष महत्व दिया गया है और जो भी व्यक्ति शनिवार के दिन भगवान हनुमान जी की पूजा करता है, शनिदेव हमेशा उन पर प्रसन्न रहते हैं। इसलिए दोस्तों, हमें हर शनिवार अपने घर में हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए, उनकी पूजा अर्चना करके उनका आशीर्वाद लेना चाहिए और हनुमान चालीसा का एक पाठ हमें अवश्य करना चाहिए। और शनिवार के दिन ही हनुमान के प्रिय बंदरों को गुड़ और चना खिलाना चाहिए ताकि शनिदेव हम पर हमेशा अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें और हमेशा हम पर प्रसन्न रहें। दोस्तों, वीडियो में बताई गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम आपसे अनुरोध करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो लेकर आएँ उसकी जानकारी आप तक पहुंचे। एक बार आप सब दोस्तों का धन्यवाद।